Hello friends, welcome to my channel. आज हम बॉक्स प्लेट कुर्ती बनाएंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पर थ्री मीटर फैब्रिक लिया है, ये रेयॉन का है। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए, ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और टॉप पार्ट की लेंथ मैंने ली है फिफ्टीन इंच। अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इस तरह से इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन पॉइंट फाइव इंच। आपका जो चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। और यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और यहाँ पर वन इंच ऊपर मार्क करना है और हल्का सा राउंड शेप दे देना है। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ करेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी देखिए, फ्रंट पार्ट पे हमें पैटर्न बनाना है, तो इसके लिए हम नेक की कटिंग नहीं करेंगे, नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले बैक आर्मोल से कटिंग कर लेना है। तो देखिए, इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है बैक आर्मोल से। अभी हमें इसे ओपन कर लेना है और बैक पार्ट को साइड में रख देना है और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर देना है और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेनी है। तो देखिए, इस तरह से हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है, ये देखिए। और ये फोर फोल्ड मैंने लिया है नाइन पॉइंट फाइव इंच का। जितना आपका आर्मोल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव की लेंथ मैंने ली है सिक्सटीन इंच। अभी यहाँ पर ओपन साइड से हमें थ्री इंच डाउन मार्क करना है और यहाँ से हम स्लीव का शेप देंगे इस तरह से। और यहाँ पर स्लीव बॉटम लेना है, तो स्लीव बॉटम मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
इस तरह से, और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने स्लीव की कटिंग कर ली है। अभी हमें स्लीव को ओपन करना है और उसके बाद में हमें फ्रंट का आर्म होल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। अभी देखिए बॉटम पार्ट के लिए हमने इस तरह के दो फैब्रिक के पार्ट्स लिए हैं फ्रंट और बैक के लिए, और इसकी जो चौड़ाई है विड्थ वो हमने 40 इंच ली है। तो देखिए वो हमें इस हिसाब से लेनी है। तो जो टॉप पार्ट है उसे लेना है हमें और यहाँ पर हमें वेस्ट लाइन मेजर कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर मेरी वेस्ट लाइन आ रही है 19 इंच। ये देखिए ये 19 इंच है। तो 19 का हमें डबल कर लेना है। तो 19 का डबल करेंगे तो वो आ जाता है 38 इंच प्लस 2 इंच हम मार्जिन ले लेंगे तो 40 इंच हम इसकी विड्थ ले लेंगे। तो इस हिसाब से हमने इसकी विड्थ 40 इंच ली है और इसकी जो लेंथ है वो मैंने 36 इंच ली है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को साइड में रख देंगे। अभी इस पार्ट में मैं आपको बॉक्स प्लेट्स डाल के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले हमें इसके सेंटर पे मार्क कर लेना है, ये सेंटर लाइन है। और उसके बाद में इस तरफ हमें 2.5 इंच पे मार्क करना है पूरे में। और इसी तरह से दूसरे साइड में भी हमें 2.5 इंच पे मार्क कर लेना है इस तरह से। अभी देखिए ये जो सेंटर वाली लाइन है तो सेंटर के साइड वाली लाइन को उठा के हमें सेंटर वाली लाइन पे रखना है और यहाँ पर हमें पिन लगा लेना है। इसी तरह से सेंटर से जो दूसरी वाली लाइन है उसे भी हमें इसके ऊपर रखना है और पिन लगा लेना है। और उसके बाद में देखिए हमें यहाँ पर इस लाइन को उठा के इस तरह से रखना है और यहाँ पर भी हमें पिन लगा लेना है। इसे उठा के इस तरफ रखेंगे और पिन लगा लेंगे। तो इस तरह से हमें बॉक्स प्लेट्स डाल लेनी है और इसी तरह से दूसरे वाली साइड में भी हम प्लेट्स डाल लेंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर हमारी 4 प्लेट्स बन जाती है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर इसे स्टिच कर लिया है और इसी तरह से हमने बैक पार्ट के लिए भी बॉक्स प्लेट्स डाल ली है। अभी हम फ्रंट पार्ट के लिए नेक बनाएंगे। तो इसके लिए ये मैंने कैनवास पेपर लिया है, इसे हम फोल्ड कर देंगे। ये ओपन साइड है देखिए और ये फोल्ड साइड है। तो यहाँ पर मैं बोट नेक बनाऊंगी। तो इसके लिए मैं नेक विड्थ ले रही हूँ 4 इंच और नेक डीप में ले रही हूँ 4 इंच।
और यहाँ पर हमें राउंड शेप दे देना है इस तरह से। और यहाँ पर देखिए वन इंच का हमारा पैटर्न रहेगा पैच, तो इसके लिए यहाँ पर हमें पूरे में वन वन इंच पे मार्क कर लेना है और इन पॉइंट्स को जोड़ देना है। और अब हम इसकी यहाँ से और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें कैनवास पेपर पे नेक की कटिंग कर लेनी है। अभी देखिए हमने ये फैब्रिक लिया है, इसके ऊपर हम नेक को रखेंगे और यहाँ पर हम नेक विड्थ चेक कर लेंगे और इसे हम प्रेस से चिपका लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसे प्रेस से चिपका लिया है। अभी यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ के एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया है। अभी इसे इस तरह से हम फोल्ड करते हुए प्रेस से दबा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसे प्रेस कर लिया है। अभी इसके सेंटर पे हमें एक कट लगा लेना है। अभी हमें फ्रंट का पार्ट लेना है और ये फ्रंट पार्ट की रॉन्ग साइड है, ये देखिए। और इसके ऊपर हमें पैच को भी उल्टा रखना है, तो सेंटर से सेंटर को मिला लेना है अच्छे से। और उसके बाद में हमें कैनवस के बिल्कुल किनारे से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अभी हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे और उसके बाद में यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इस पैच को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे इस तरह से। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर हमें टॉप स्टिच लगा लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लिया है। अब यहाँ पर हम पोटली बटन्स अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने देखिए इस तरह के पोटली बटन्स बना लिए हैं। तो पोटली बटन को इसके अंदर रखते हुए हम स्टिच कर देंगे इसे। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर पोटली बटन स्टिच करके फ्रंट का नेक बना लिया है। अभी ये हमारा बैक का पार्ट है, तो यहाँ पर हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर भी हम बोट नेक का निशान लगाएंगे। तो नेक विड्थ में ले रही हूँ फोर इंच और नेक डीप में ले रही हूँ फोर इंच और यहाँ पर इस तरह से हम शेप दे देंगे।
और पाव इंच मार्जिन छोड़ते हुए हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें बैक नेक के लिए भी बोट नेक की कटिंग कर लेनी है। अभी हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अभी हमें यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने टॉप स्टिच लगा लिया है। बाद में हम यहाँ पर हैंड स्टिच करेंगे। अभी हमें फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रख के हमें शोल्डर अटैच कर लेना है। अभी देखिए स्लीव में हम बॉर्डर अटैच करेंगे, तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और स्ट्रिप की विड्थ है 1.5 इंच। तो स्ट्रिप को हम यहाँ पर रखेंगे और रॉन्ग साइड से हम स्ट्रिप को अटैच करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी हमें स्ट्रिप को सीधी साइड में टर्न कर लेना है और यहाँ पर हमें टॉप स्टिच लगा लेना है और यहाँ पर इसे हमें फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसी तरह से हमने दोनों स्लीव में ये बॉर्डर अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव को अटैच करेंगे शोल्डर पे, तो इसके लिए हम स्लीव को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पर हम इसे स्टिच करेंगे इस तरह से। दूसरा स्लीव भी हम स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो इसके लिए हमें देखिए टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रख देना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से हम बैक पार्ट के बॉटम को भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। अभी हमें यहाँ पर बॉटम में भी बॉर्डर अटैच कर लेनी है। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है, ये स्ट्रेट स्ट्रिप है और स्ट्रिप की जो विड्थ है वो 2 इंच है। तो स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड से लगाएंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमें इसे स्टिच कर लेना है फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स में। और उसके बाद में हम इसे सीधी साइड में टर्न करेंगे और यहाँ पर हम इसे डबल फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारी स्ट्रिप यहाँ पर अटैच हो जाएगी और हमारा बॉर्डर भी फोल्ड हो जाएगा। तो देखिए हमने बॉर्डर लगा लिया है। अभी हम इसे उल्टा करके फिटिंग कर लेंगे। Thank you for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.